खबर सबसे बड़ी सीतापुर से, जहां पर chemical factory में 7 लोगों की मौत पर बड़ा खुलासा हुआ है। बता दें कि HCl नामक केमिकल का फैक्ट्री में इस्तेमाल होता था, ये जानकारी डीएम ने दी है। जहां फैक्ट्री संचालन के लिए प्रदूषण विभाग से एनओसी भी इसके जरिए नहीं ली गई। तो फैक्ट्री मालिक ने जिला उद्योग केंद्र में रजिस्ट्रेशन भी नहीं कराया था। वहीं एनडीआरएफ और एफएसएल की टीम ने नमूनों को इकट्ठा कर लिया है। तो जमीन पर फैले केमिकल को मिट्टी से ढका गया है। तो सीतापुर में आपको बता दें कि आज गैस का रिसाव हुआ और उसी दौरान ये इस गैस के रिसाव से एक ही परिवार के 7 लोगों की मौत हो गई थी, जहां पर 7 मौतों पर बड़ा खुलासा हुआ है। HCl नाम की chemical factory का इस्तेमाल यहां पर होता था। फैक्ट्री संचालन ने प्रदूषण विभाग से एनओसी भी नहीं ली थी इसमें।
एफएसएल की टीम और प्रदूषण विभाग की टीम ने उसका नमूना लिया है, जो जिस केमिकल से डेथ बताई जा रही है। बाकी एनडीआरएफ की टीम आई थी, उन्होंने भी पूरा सर्वे किया, सर्च किया और उन्होंने जो सलाह दिया है उसके अनुसार जो केमिकल बहा है उस नाले को सैंड और सॉइल से दबाया जा रहा है। जो प्रारंभिक जानकारी मिल रही है, जो केमिकल का जो ओनर है उनके द्वारा बताया जा रहा है कि ये मूलतः HCl का प्रयोग किया गया था।
तो बड़ा खुलासा हुआ है सीतापुर में, जिस तरह से गैस का रिसाव हुआ उसमें कहा जा रहा है कि HCl नाम के केमिकल का फैक्ट्री में इस्तेमाल होता था और फैक्ट्री संचालन के लिए इस में एनओसी भी जो प्रदूषण विभाग के जरिए ली जाती है वो भी यहां पर नहीं ली गई थी। तो फैक्ट्री मालिक ने जिला उद्योग केंद्र में रजिस्ट्रेशन भी नहीं कराया था। अमरजीत हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं। अमरजीत, बड़ा खुलासा, HCl नाम का जो केमिकल होता है उसका इस्तेमाल किया जाता है, इसके साथ ही एनओसी भी प्रदूषण विभाग के जरिए नहीं ली गई थी। मालिक को क्या गिरफ्तार किया गया है? अभी तक कोई कार्रवाई आगे बढ़ती हुई?
रितु, जिस तरीके से ये पूरा घटनाक्रम रहा है वो अपने आप में बहुत बड़ी घटना रही है, लेकिन उसके बाद जो चीजें सामने आई हैं वो अपने आप में और ज्यादा बड़ी हो जाती हैं कि कस्बे से, बिस्वा कस्बे से महज कुछ दूरी पर ही ये इस फैक्ट्री का संचालन हो रहा था और स्थानीय लोगों की माने तो ये लंबे समय से इसका संचालन किया जा रहा था। साथ ही साथ में अगर देखा जाए तो जिस तरीके से इस फैक्ट्री का ना तो जिला उद्योग केंद्र में रजिस्ट्रेशन था और ना ही प्रदूषण विभाग से कोई एनओसी ली गई थी। केवल सेल टैक्स में रजिस्ट्रेशन यानी वाणिज्य कर में केवल रजिस्ट्रेशन कराने के बाद इस केमिकल की खरीद फरोख्त की जा रही थी और यहाँ से बड़े पैमाने पर बिक्री भी की जा रही थी। तो कहीं ना कहीं ये प्रशासनिक लापरवाही एक बड़े पैमाने पर हुई है और आज जो 7 जाने गई हैं, जिसकी जो है जिम्मेदारी जितनी इस फैक्ट्री संचालक की है उससे कहीं ज्यादा जिला प्रशासन और स्थानीय जो तहसील प्रशासन है वो भी इसके लिए बड़ी तो उस पर जो है ये जिम्मेदारी इनकी बनती थी कि इस चीज को ध्यान देना चाहिए था, लेकिन प्रशासनिक लापरवाही चलते इन चीजों पर ध्यान नहीं दिया गया, जिसके चलते ये चीजें चलती रही।
जी। बिल्कुल लापरवाही और इस लापरवाही के चलते ही 7 जिंदगियां यहां पर खत्म हो गई है।
जी,
लेकिन अमरजीत, अभी कुछ कार्रवाई वहां पर हो रही है क्या?
जिस तरीके से सुबह घटनाक्रम हुआ था, प्रशासन पूरा हरकत में आया था। उसके बाद जो फैक्ट्री संचालक है उसे अरेस्ट किया गया था और उससे पूछताछ की जा रही थी कि केमिकल कहां से, कैसे और किस तरीके से लाया जाता है।
जी।
तो पूछताछ में ये चीजें निकल के आई हैं कि ये जो भी खरीद फरोख्त और बिक्री जो कर रहे थे ये ऑनलाइन अपनी बिक्री करते थे, जो जरूरतमंद होते थे ऑनलाइन इनसे संपर्क करते थे और वहीं से इनकी बिक्री हो रही थी।
जी।
तो कुल मिलाकर फैक्ट्री संचालक को गिरफ्तार किया गया है और उससे लगातार पूछताछ की जा रही है।
बिल्कुल।
जी।
चलिए, फिलहाल बहुत बहुत धन्यवाद आपका अमरजीत, हमारे साथ जुड़ने के लिए।